जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान भारत में पहली बार, पाम तेल, चार बड़े खादे तेलों में सबसे महना खादे तेल हो गया है गौरतलब है कि युकरेन पर रूस के आकरमन्ट के साथ ही देश में सूरज मुखी के तेल की सप्लाई थम गई है जिसके चलते खडीदार सूरज मुखी के तेल के विकल्प के तौर पर पाम तेल की तरफ रुख कर रही है जिसके चलते पाम तेल की कीमतों में भारी बड़ोतरी देखने को मिल रही है गौरतलब है कि पूरवी यूरोप का ब्लैक सी का इलाका सुरज मुखी के तेल के उतपादन के लिए जाना जाता है लेकिन इस पूरे इलाके में रूसी आकर्मन के चलते अफरा तरफरी फैल गई है जिससे देश में सनफ्लावर ओयल की सप्लाई घट गई है जिसका फायदा पाम ओयल को मिल रहा है यूक्रेन और रूस के युद का मलेशिया और इंडोनेशिया की तेल कंपनियों ने फायदा उठाते वे खादय तेलों के दाम और महगे कर दिये हैं पाम ओयल की कीमतों में ये बढ़ोतरी पहले से ही महगाई से जूज रहे एशियाई और अफ्रीकन देशों के उपभोकताओं के जेब पर भारी असर डाल सकती है जिसके चलते वे अपना खपत घटाने के लिए मजबूर हो सकते हैं अंतराष्टे बजार में कच्चा पाम तेल का भाव 1925 डॉलर प्रती टन पर नजर आ रहा है दूसरी तरफ क्रूड सोया तेल का भाव 1865 डॉलर पर है ये भारत के लिए मार्च में होने वाले शिपमेंट के भाव हैं वही क्रूड रेप सीड ओयल का भाव 1900 डॉलर प्रती टन के आसपास है जब कि ट्रेडर्स युक्रेन संकट के कारण बोट बंध होने के चलते सनफलावर ओयल का शिपमेंट करने में सक्षम नहीं है युक्रेन संकट के चलते भारत में पाम ओयल के भाव सोया ओयल की तुलना में अपने सरवोच्टम स्तर पर पहुँच गए हैं बताते चने कि ब्लैक सी का इलाका दुनिया भर के सनफलावर ओयल उत्पादन में 60% की और इसके एक्सपोर्ट में 76% की हिस्सेदारी रखता है जब तक रूस का आकरमन खत्म नहीं हो जाता तब तक युक्रेन के पोर्ट बंधी रहेंगे एशियाई और यूरोपियन रिफाइनरियों ने सुरज मुखी के तेल की जगा भरने के लिए नियर मंथ शिप्मेंट के लिए पाम ओयल की खरीदारी बढ़ा दी है उनके पास सोया ओयल खरीदने का भी विकल्प है लेकिन सोया ओयल तुरंद शिप्मेंट की संभावना सीमित है इसको एशिया तक पहुचने में पाम तेल की तुलना में ज़्याद समय लगेगा जिसको ध्यान में रखते वे डीलर और ट्रेडर्स पाम ओयल का इंपोर्ट ज़्यादा बढ़ा रहे हैं जिसके चलते पाम ओयल की कीमतों में बढ़त देखने को मिल रही है इसके अरावा अर्जंटीना, ब्राजीन और पेरागोय में सूखा पढ़ने के कारण सोयवीन के उत्पादन में गिरावड की संभावना है इसका फायदा भी पाम ओयल को मिल रहा है इन पोड, मांके टाइम्स टीवी आपके प्रोड़क्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक बिग ब्लिस, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान